यदि आप अपना आधार काट अपने मॉबाइल से घर बैठे ओनलाइन ही डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लश्ट तक देखते रहिए इस वीडियो में मैं आपको सर्फ दो नट में समझा दूँगा कि आप अपने मॉबाइल से अपना आधार काट कैसे डाउ आप यहाँ पर इस प्लेंग देख लाएं सेम टू से हम ऐसा ही होना चाहिए आप यही लिखके सर्फ करें यह फिर इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बिल जाएगा बहाँ पर क्लिक करेंगे तब भी आप वेप साइट पहुंच जाएंगे और यहाँ प पर देख सकते हैं simply download आपको इस वाले option पर क्लिक करना है अब यहाँ पर आप अपना आदार कार्ट तीन चीजों से डाउनलोड कर सकते हैं पहला आदार नंबर से यानि कि आदार कार्ट पर आपका जो नंबर है उससे और second आप अपनी enrollment आईडी जो की आपने आदार कार्ट बन बाया है फिर आपने पहले बन बाया था और आपको जो enrollment मिलता है मतलब जो slip मिलती है उस पर enrollment ID लिखी रहती है या आप उससे करना चाहते हैं तो आप इस पर click करके और यहाँ पर अपनी enrollment ID डालके और select आप यहाँ पे EID date डाल दें और EID time डाल दें और यहाँ पर बुट्यूल से करना चाहते हैं तो आप बिशियुल आइडी करके इससे । कर सकते हैं अब अठार नमर से करेंगे आदार का जो नमबर होता है उस से डाउनलोड करेंगे तो फस्ट में आधार नमबर डालेंगे और सेकंड नमबर पर यहां पर इंटर केप्चा की जगह पर आपको यह जो capture देख रहा है आप side में 98a ऐसा करके यह same to same capture आपको यहाँ पर fill करना है इस capture में जो capital letter हो वो आपको capital डालने है जो small letter हो वो small डालने है और जो number यहाँ पर हमारा चैंक का OTP डाल दिया है जो कि हमारे link mobile number पर जाया था अधार कर्ट से link mobile number पर और यहाँ पर आप एक option देख सकते हैं do you want a masked आधार आपको इस वाले option को यहाँ पर एसा ही चोड़ देना है आपको इस टाइप से click नहीं करना है आप इस पर click कर देंगे तो आप आपको यहाँ पर आधार कार्ट में number नहीं देखेंगे बिना numbers का आधार कार्ट डाउनलोड होगा यहाँ पर वो numbers पर cross लगा होगा वो बिलर numbers वाला आधार कार्ट डाउनलोड हो जाएगा आपको इस option को ऐसा ही चोड़ना है simply इस पर click नहीं करना है राइट आप यदी click कर देंगे तो फिर वो बिना numbers का आधार कार्ट डाउनलोड होगा ऐसे ही चोड़के और यहाँ पर OTP फिल करके हम यहाँ पर verify and download पर click कर देते हैं simply जैसे ही click कर देंगे यहाँ पर हमारा आधार कार्ट डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं Congress license your आधार कार्ट है as been successfully downloaded यह download होके हमारी download बारे section में चला जाएगा लेकिन उस पर एक passport लगा होगा अब वो passport क्या होगा मैं आपको अभी बताऊंगा अब passport क्या होगा जैसे कि आपका नाम है जैसे कि आपका नाम अनीस है तो यहाँ पर आपके नाम के आगे के चार अक्षर राइट जैसे ए 1989 है यह 2000 है आपको यहसी डालनी है बिना इस पीस दे आगे के आपके नाम के चार अक्षर कैपिटल में और पीछे आपको बर्त यह डालनी है और आपका वो ओपन हो जाएगा आदार कार्ट जो की पासपर प्रोटेक्टिड रहता है अब मैं आपको दिखाता हूँ हम इंपर साइड में हम 3.2 पे क्लिक करते हैं और 3.2 कलिक करेंगे और यहां पर डाउनलोड का यह जो सेक्षन देख सकते हैं इस पर कलिक करेंगे हम जैसे ही तो हमारा यह फ्रस्ट में अदार कार्ट pdf फॉर्मेट में डाउनलोड हुआ है यह हमारे सामने आ जाएगा अब हम इस पर click करेंगे, जैसे हा पर यहां पर यह passport मांग रहा नहीं है, जैसे आपकी वर्थियर डालनी है, जैसे आपकी वर्थियर 2000 है, 1999 है, ऐसा कुछ भी आपको डालना है बीना space दिये हुए और फिर आपको submit पे click कर देना है तो आपका आदार card आपके सामने आ जाएगा तो इस type से हमारा आदार card यहाँ पर download हो चुका है अब हम इसे नीचे scroll करते हैं और यहाँ पर सारी चीज़े दिख रहे हैं हमारा यह जो ordinal आदार card रहता है जो आपको buy post आता है pbc आदार card उससे तोड़ा ही different रहता है आपको उसका हर जगे use कर सकते हैं इसका कुछ जगे पर आप use नहीं कर सकते हैं उसकी तरह क्योंकि यह online download होता है और वो वाचिन वीडियो